मस्कार दोस्तों पिछली व्यूडियो में आपने देखा था कि शवर का वरगेगंग आपने पूरा देख लिए था वेंजन के परकार हमने देख लिए थे अब दोस्तों में पताया था कि सवर और वेंजन है आज का अस्थान का अचान स्थान का को Nik質 दे sketches पक यह टोपिक है सवरवय वेंजन का उत्सान स्थान वे साथ में बाकी जो अन्य वरण भी होते हैं उन वरणों का उत्सान स्थान भी हम इसी टोपिक में देखते हैं तो स्टार्ट करते हैं सवरवय वेंजन का उत्सान स्थान यहां पर देखते हैं कि यह हो जाएगा अपना इस्तान, मुख्य रूप में अगर देखा था है तो यहां पर जाएगे इस्तान, यहां पर जाएगे इस्तान, कि कौन से सवर का उच्ण कौन से इस्तान से होता है, यहां पर जाएगे वेंजन और वेंजन मैंने आपको तीन प और अंतस्त वेंजन के आगे हो जाएगा नमर चार पे हो जाएगा अपना उस्मा वेंजन और पांच पे हो जाएगा अन्य इसके अलावा भी एकर कुछ गण बसता है इसको अन्य विस्तान दिया जाएगा दोस्तो अपने उचानिस्तान है नमर एक पर है कंट कि कौन सा सुरी यहाँ पर डालते हैं करम संख्या करम संख्या एक पर है कंट करम संख्या दो पर है तालू करम संख्या तीन पर है मुर्धा करम संख्या चार पर है दंते करम संख्या पांच पर है ओस्थे करम संख्या छे पर है, नासिके, करम संख्या साथ पर है, कंट तालवे, करम संख्या नो पर है, दन तोष्टे, वे करम संख्या दस पर है, जिवा मूलिये, दोस्तों ये हो गई अपने दस उत्सानिस्तान, अब देखो दोस्तों कौन से सवर है जिसका उचान कंट से होता है दोस्तों केवल कंट से और आ सवर ही उतरित होते है यहां से एक्सर कंपेटिस्न में पढ़सें पोचा जाता है परफ़न यहां से अगर यह पूच ले कि ए और आ वड़नका उचान स्तान कौन सा है तो दोस्तों ए और आ वड़नका उचान स्तान है वो कंट रहेगा अब देखें मैंने आपको इस परसी मेंद्रों की सिंझिया 25 बताई थी परसी मेंसे सिंझिया 25 बताई थी दोस्तों इस पर शिवर्ग मेंसे के खे गे और अडा यह he पांस हो जाता है अंतस्त्र ब्वेंद्र में एक प्रण से मुतारिक होका नहीं होता उसम्हांदमी बनाता है वो है है और अन्ने लाजाएगा विसरग विसरग आप जानते हो जिसे विसरग कौन सा होता है विसरग होता है ये वाला वरण अब दोस्तों इसकी गहराई से एक परसन और कई बार पूछ ले जाता है इन में से मैं यहाँ पर छोटा सा ले कराऊ नीचे यह देख ले ना इन म कहले वरण भी कहा जाता है दोस्तों इन ना वाला हो जाता है नोशाथ वृण ही कन्थ है नकीन एक और यह मा पर सायरत है ये और या इस पर्शी बेंझणुन की बाद करें तो यहां पड़ा जाएगा चे वरग है चे निया है उर इहить। In वरणो के बाद करें तो यहां से क्व uważ एक वरण होगा वह कुङ सा है यह है कि अप इस बेंझणुन की करें करें तो यहां पर ये हाँ सांकरवाला स। दोस्तो इन वर्णों का उतारिस्तान तालू है ए-ई-ई, चैवरग, ये और से अन्य में एक भी बढ़न यहां से उतारित नहीं होगा दोस्तो आगे चलते हैं मुर्दा में मुर्दा में के वो एक सवर उतारित होता है वो सवर है री और म मिने आपको इसके बारे में पेहली विता है इस री सवर को आगत सवर के नाम से जाना जाता है इसको ता तसम सवर के नाम से जाना जाता है दोस्तों एक बात का और धान रखना यह री सब्सक्त, यह हर वर्गिकरण में EU impact के सा रहेगा केवल एक उच्पार इस्तान यही तो मुर्दा सवर में मुर्दा इस्तान से केवल री सवर उचारत होता है इस पर सी एंजनिंगी करवात करें तो इसमें टेवर्ग आ जाएगा और टेवर्ग के साथ में आपको दो बन दोस्तों वर्वते थे दे और धे जिनकी निचे नुक्ता का प्रियोग होता है ये दोन वर्ण भी मुर्दा वर्ण ही कहलाते हैं दोस्तों री सवर है टे वर्ग है टे ठे डे और अने और साथ में डे और धे जिनका मैंने आपको नाम बताया था उत्षिट या ताडंगा दोस्तों यहां पर ओड लिख रहा हूँ इसको उत्षिट भी कहते है इसको ताडंगा भ और रभात में तो यहां पुराईगा सेसे सटकोनवाला से दोस्तों ये वरह जिनका उचान मूर्दा स्तान से होता है दोस्तों नमर-चार पर चलते हैं धंतेवरन धंतेवरन उत्तान करें प्त तो répondre है rek gy pana इन वर्णों का जब उचान करते हैं तो अगर अपने गले में कंट है वो सक्री होता है अगर ये चैवरग और ये और सेखा अगर उचान करें तो तालू भाग है वो सक्री होता है अगर उचान करें तो दोस्तो इसमें मुर्धा बाग सक्री होता है और दंते के अगर बात करें तो यहां पर आजाएगा ले और उसमें बेंजर की कर बात करें तो यहां पर आजाएगा ले और उसमें बेंजर की कर बात करें तो यहां पर आजाएगा ले और उसमें बेंजर क कर बात करें तो यहां पर जाएगा से जेको दोस्तों अक्सर हम इन तीनों से का उच्छाण एक इस तान से करते हैं जो सरासर गलत है इस से को कहते हैं दोस्तों तालबे से इस से को कहते हैं दोस्तों मुड़धने से और इस से को कहते हैं दोस्तों दंते से यानि जब इस से का तो अपनी जीवा का अगर भाग उड़कर मुद्ध को इसपर्श करता है इसे सही को तालवे से कहते हैं इसे सही को मुद्धने से कहते हैं इसे सही को धंपे से कहा जाता है तो ओस्टी के गर बात करें। तो कमें strong room Mr. T. A कहां जाता हैं ये दूनों समझ है को ओस्टे कहा जाता है। यानि इन दूनों भरों त्बॉयों को उच्राण करते हिं तो उपने होट कहीं ना कहीं किस ना किसी रूप में आपस में इसपर्स करने का प्रियाश करते हैं, अंतस्त मेंजन में अपने πोई बर्ण लिखने के लिए हैं अब चुटते हैंकिक के बरण में वेसिक कोई पर्टिकुलर वर्ण तो नहीं है लेकिन अगर बात की दैगर इन पांच वर्ण की अगर डे अगर दोस्तों अड़ा बे बंदी का प्र्रयूग यहां फ्रकिया जाएगा अगर इसी बिंदी का प्रियूग यहां प्रकिया जाएगा कुछ तो मुख से निकलती और कुछ नासिका से निकलती तो दोस्तो नासिका में एक भी सवर उतारत नहीं होता है इस पर सी बेंदनों के अगर बात करें तो अडे ये अडे ने ले वे मे ये पांक वने से हैं जिन वर्नों का उतार एक स्थान दिशे नहीं वलकि दोस्तो दो दो इस्तान से होता है एक बार तो ये के वरना पने वरक के ससाथ में उचारिक होते हैं और अगर मालो प्रसण अगर मालो यह हैँ पूतले कि कि ने का उचारने pent- הח नासी के नमर तीन पर आजाए जनते वे नासी के दोनू यानि एक वे दो दोनू और नमर अगर तीन पर अगर नमर च्यार कोई आजाए कोई नहीं तो दोस्तों एक वे दो दोनू नहीं देने हैं आपको ध्यान रखना है नासी के ये दो नय वरण है इसका उचान कहां से होग लिए नवीन के सब्सक्राइब और दूसरी वारों चांट रखते लिए तो इनों जोगी है और अगे चलते हैं नसी के बरनों में यह पने पांचल नसी के के बरनों हो गई में इसी के साथ में अंतरस्त वेंदरव में एक भी वरण न है उसमा वेंदरव मैंने आपको पहले दिया के यह पुरी ब्लाइन खाले देगी और अन्ने मी दोस्तों यहां परा जायेगा विस्तर रखें। औरTOG अनुस॓र अनुसयर जाएगा दोस्तों क्हाली हो जाएगा क्णठ टसफर ये दोन यानि ए और या अगर आपसे मिलते हैं तो डोस्तों कोन से सावरों का गर्माण करते हैं इसे आँज प्ता है एंग तो A और I सवर है, इन दोनों सवरों को कंड तालवे सवर कहा जाता है, इस पर सी वेंजन में अपने पास में एक भी नहीं बचा है, यह पूरा का पूरा कोलम दोस्तों क्या रहेगा, खाली रहेगा, अंतर्स्ति वेंजन में अपने तीम वन आगे हैं, एक वन है जिसका उचा आगर पासफ तेजर है के वहला कंड तालवे सवरे, बात करते हैं कंड तालवे अगर इंथक एक बन तो दोस्त प्र ब्दर दोस्तों कों से वर मन पर मन चांड़ा है, ने यह अपने वनह ब्रन पूरा हो घर देखते हैं और दोस्तों चलते है दन्तोस्त के अगर बात करें इस फार्श में पहले से पूरे इस फ़े को भी दंतोस्ट बन की श्रीक में रखा जाता है। इस फ़े को आगत बेंजल ये सो अर्भी वासा की फार्स लियाटी क Scred Papag … जाता है। वै और फ़े इन दोनुर बन को दोस्तो दंतोस्ट बन कीरें रखा जाता है। और उस्मा वेंदर में अपने पास में एक भी बरना नहीं बचा है, तो दोस्तो ये खली रहेगा, और अन्ने में भी इतने या पर पुई बरने नहीं आएगा. दोस्तो बात करते हैं, लास्ट में जीवा मूली वरन की, तो जीवा मूली वरन में अपने पास में सवर एक भी नहीं बचा है, इस पर से वेंदर अपने पास में एक भी नहीं बचा है, और उसमा वेंदर नहीं बचा है, अब यहाँ पर दोस्तो अपने पास में बचते हैं, क सब बांचों को आधाती विंजन के नाम से पुकारा जाता है तो दोस्तों में से एक उपर बता रहा हूं एक नाम धोताय के वर्ण पर लत ना हैै EP सबनें बंटर से ब्यान बें वकष से ब्रूम सब नहीं 가장 क्मेश wal Problem सब्रा miram दोस्तों यह कंपॵर्ण ? आते हैं अपने नहीं सबांच सबय को एक साथ बताँ गा सब्राइब दोस्तों यह होगे इन सार्य जो वरन कभ एक साहर न्य SEC 1987 मैंने आपको बताया था कि सबर और वेंदिन को मैं आपको एक साथ बताऊंगा ताकि आपको एजली याद हो जाएंगे दोस्तों देखे सारे के सारे बनाएं यहां पर अपने पास में एक ही ब्रेकबोर्ट बरा गए है तो मैं जहां तक समझता हूँ साथ आपके इसी प्रकार यह कोई दुविदा नहीं होगी वेसे इनकी ट्रिक भी आप बना सकते हो जैसे आप कह सकते होगी अको है विसरग कंटरामा यानि ए आ के वरग है और विसरग इन वरणों को हम क्या कह सकते हैं गंट से उतरग करते हैं इनको क्या कह सकते हैं कि अको है विसरग कंटरामा अगर बात करें तालू से उतरग वरणों की तो तालू से उतरग वरणों को हम कह सकते हैं इचू यह से तालू राम रे आगया और से आगया अगर बात करते हैं दंते वर्णों की तो दंते वर्णों में ते ले और से आते हैं यानि ते वर्ण आता है ले आता है और से आता है तो इसको हम कह सकते हैं तुलसा दंते अगर बात करें नासिके वर्णों की तो ओस्टे वर्णों में उसवर है साथ म यानि कंट और तालू यानि ए और ई सवर जब मिलते हैं तो ए और आई बनाते हैं और अगर कंट और अगर ओस्टे मिले यानि ए और उ अगर मिले तो ओ और आउ सवर का निर्माने करते हैं दोस्तों दंतोर सवर को आपको याद रखना है वै और फै यह अपना फै वाला अपन वर्षा का फार्शी वर्ण है तो दोस्तों ये दोनों वर्ण हैं दोनों वर्ण को वर्टस्य वर्ण की सरने में रखा जाता है और बात करें अगर नमर दस की जीवा मूली वर्ण तो जीवा मूली वर्ण के अगर बात करें तो कहे खे और गए ये तीनों वर्ण जिनको हम वि जिद्वाओं ने इनका वर्गीकन किया है तो क्या पता कम्पेटिशन में यहां से वेक्रमालों को कुछ न पूछा जाए तो हमारा किसी परकार से इस वर्ण उत्सान से पोई अपना परसन गलत नहीं हो इसलिए हमने इसका भी वर्गीकन कर दिया है कि नय से और फैर इन तिन यह इनको काक्कल वर्ण किसरें में रखा जा सकता है दोस्तों यह तो हो गया अपना सवर और वेंजन में साथ में कम्प्रीट वर्ण का उच्छाल इस्तान दोस्तों मैं आपको बता रहा था कि मैंने सवरों का वर्गीकन पहले पुरा करवा दिया था पिछ्वी क्लास में आपको एक परकार तो बता गिया है वो कौन सा बताया है उच्छाल इस्तान में आपको बता गिया है अब अपना दूसरा दो परकार है वो दूसरा ही परकार यह रहेगा सवर तंतरी के आधार पर और तीसा रहेगा उच्छाल ने कालमान के आधार पर तो दोस्तों आज के इस वीडियो में इतना ही आप जो अपना गेंजन का दूबर गीकरन है वो नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे और किसी प्रकारग्यों को तुरूटी अगर आपको इसे वाले टोपिक में कर नजर आए तो आप प्लीज कमेंट बोक्स में कमेंट करें और हमें आउगत करें त धन्यवाद दोस्तों आज के लिए इतना ही